Hello everyone, welcome to my channel home chef. आज मैं आपको बताने वाली हूँ oats और रवा के एक बैटर से चार अलग अलग तरह की रेसिपीज़ कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक कप oats, एक कप रवा एक बड़े बोल में लेंगे और फिर इसमें डालेंगे एक कप दूध। दूध की जगह पर आप दही भी यूज़ कर सकते हैं, पर दूध से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो एक बार दूध डालकर ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और जिन लोगों को दही पसंद नहीं है, दही की खटास पसंद नहीं है, खासकर बच्चों को तो उनके लिए ये रेसिपी आप दूध डालकर बनाएँ, नहीं तो आप यहाँ पर दही भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी अच्छा टेस्ट आता है। तो अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और हमें एक सेमी थिक बैटर बनाना है तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक और नमक डालने के बाद फिर से एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक कर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। आधे घंटे के बाद देखेंगे कि सूजी अच्छे से फूल गई है और बैटर थोड़ा सा थिक हो गया है। ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है इडली बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं इडली बना रही हूँ। इसके लिए जितना बैटर एक बार में रिक्वायर्ड है, उतना दूसरे बोल में शिफ्ट कर लें। फिर इसमें हाफ़ टी स्पून इनो डालकर अच्छे से मिक्स कर दें। इतने बैटर के लिए हाफ़ टी स्पून इनो काफ़ी है। मिक्स करने के बाद इडली स्टैंड में थोड़ा सा तेल या घी लगा लें और बैटर को डाल दें। फिर स्टीमर में थोड़ा पानी डालें और इडली स्टैंड रखकर लिड लगा दें। आप ये oats rawa idli नॉर्मल स्टीमर पे गैस स्टोव में भी बना सकते हैं। अगर माइक्रोवेव में बनाना चाहते हैं तो इसे माइक्रोवेव में रखें और तीन मिनट का टाइम सेट करें। फिर स्टार्ट बटन दबा दें। इसमें आपको कोई भी मोड सेट नहीं करना है, बस तीन मिनट का टाइम सेट करें और तीन मिनट में इडली तैयार हो जाएगी। तो तीन मिनट हो चुके हैं तो इसे निकाल लेंगे और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद आप नाइफ के हेल्प से इडली को इस तरीके से चारों तरफ़ घुमाते हुए निकाल सकते हैं। तो गर्मा गर्म oats और रवा इडली तैयार है। इसे आप सांभर और चटनी के साथ सर्व करें, चाहे तो बच्चों को lunch में भी दे सकते हैं। सेकेंड रेसिपी में बना रही हूँ uttapam. इसके लिए तवा या फ्राई पैन गैस पर रखें और थोड़ा सा घी या ऑयल लगा लें। फिर हम इसमें बैटर डालेंगे। सेम बैटर जो हमने इडली में यूज़ की थी, वो इस तरीके से तवे पे डाल के फैला दें। आप चाहें तो छोटे छोटे दो तीन भी बना सकते हैं या एक बड़ा भी बना सकते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई सब्ज़ियाँ। प्याज, टमाटर और ग्रेट किया हुआ गाजर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ और थोड़ी सी धनिया की पत्ती। इसमें आप कैप्सिकम, बीटरूट भी डाल सकते हैं बारीक कट करके या ग्रेट करके।
ढक करके इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे और थोड़ी देर में इसमें थोड़ा सा पानी छिड़क देंगे ताकि स्टीम से ऊपर का लेयर भी अच्छे से पक सके। एक से दो मिनट में ही आप देखेंगे कि uttapam रेडी हो चुका है। तो इसे निकाल लें और गर्मा गर्म भी इसे सर्व कर सकते हैं या tiffin में भी दे सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क दें जिससे कि ये और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाती है और फिर चटनी के साथ सर्व करें। ये भी एक हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है। नेक्स्ट रेसिपी मैं बना रही हूँ पिज़्ज़ा। तो पिज़्ज़ा बनाने के लिए भी हम सेम बैटर में थोड़ा सा इनो डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर फ्राई पैन या तवे को गर्म करेंगे और उसमें थोड़ा सा तेल या घी लगा देंगे। फिर दो तीन स्पून बैटर डालकर फैला दें और फिर इसे ढक दें। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकने दें। थोड़ी देर के बाद आप ढक्कन हटाएँ तो आप देखेंगे कि ऊपर का लेयर भी अच्छा पक चुका है और नीचे का लेयर गोल्डन हो चुका है। तो इसे इस स्टेज पे इसके ऊपर की तरफ थोड़ा सा ऑयल लगा दें और फिर इसे पलट दें। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है। तो अब इसके ऊपर लगाएंगे सॉस। मैं यहाँ पे टमाटो सॉस लगा रही हूँ, आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं या शेजवान सॉस भी लगा सकते हैं। तो सॉस को अच्छे से इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे और उसके ऊपर प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च और स्वीट कॉर्न्स डाल दें। अच्छे से चारों तरफ फैला दें और इसके बाद इसमें डालेंगे चीज़। चीज़ को ग्रेट करके इसके ऊपर अच्छे से फैला दें और फिर ढक कर इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने दें जब तक कि चीज़ अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे कि चीज़ मेल्ट हो चुका है और पिज़्ज़ा रेडी है। देख के ही मुंह में पानी आ रहा है। तो बस इसे आप निकाल लें और अब इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ओरिगेनो और चिली फ्लेक्स, जिससे कि पिज़्ज़ा का एक्चुअल टेस्ट आता है। तो ये अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल लें। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स ना डालें और फिर इसे कट कर दें। गर्मा गर्म ओट्स वाले पिज़्ज़ा तैयार हैं। बच्चों को जितना भी खाना हो आराम से सर्व करें। उसके बाद लास्ट रेसिपी है मेरी चीला। तो चीला के लिए भी सेम बैटर में हम थोड़ा सा प्याज, टमाटर, गाजर और धनिया की पत्ती डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। चीला का बैटर थोड़ा पतला होता है क्योंकि चीला पतला बनता है, तो इसके लिए हम इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और इसे पतला करेंगे। घोल जब थोड़ा पतला हो जाए तो फिर सेम फ्राई पैन या तवे पे आप जिस पे भी बनाना चाहें गैस पर गरम कर लें और फिर थोड़ा सा ऑयल लगा लें। फिर इसमें दो तीन चम्मच बैटर डाल के अच्छे से फैला दें। ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकने दें। जब ऊपर का साइड का कलर चेंज हो जाए तो आप इसे पलट के देखें। ये देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर हो चुका है। तो इसके ऊपर की तरफ थोड़ा सा तेल लगा लें और फिर इसे पलट दें ताकि दूसरे साइड पर भी अच्छा गोल्डन कलर आ जाए।
अगर आपको क्रिस्पी चीला पसंद है तो इसे लो फ्लेम पर पकाएँ। जब दोनों साइड अच्छा कलर आ जाए तो गैस ऑफ़ कर दें और गर्मा गर्म चीला सर्व करें। ये चीला बिना चटनी और सॉस के भी बहुत टेस्टी लगती है। तो आप भी बनाइए ये रेसिपीज़ और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you for watching.